हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है staffing. Staffing का मतलब क्या होता है? Staffing means placing the right people at right place. अगर हम ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो सही जगह पे सही पोजीशन के लिए सही पर्सन को बैठाना, right people at right place, वो होता है staffing. Staffing में भी define as a process of, ये ऑब्टेनिंग होगा, सो थोड़ा मिसप्रिंट हो गया था वो। Staffing may be define as a process of obtaining, utilizing and maintaining a satisfactory and satisfied work force. Staffing मतलब क्या होता है कि आप ऑब्टेन करते हो, यूटिलाइज करते हो, मेंटेन करते हो वर्क फोर्स का, यानी जो आपके यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग काम करने वाले आ रहे हैं वो आप ऐसे लोग लेके आओ जिनका आप अच्छे से यूज़ कर सको, ठीक है, वो अच्छे से काम करें पोटेंशियल के अकॉर्डिंग, सही पर्सन को सही जगह पे बैठा के काम करवाना, वो होता है staffing, जिसमें आप भी सेटिस्फाइड रहो और जो एम्प्लॉय काम कर रहा है उस पोजीशन पे वो भी सेटिस्फाइड रहे, वो होता है staffing. Staffing is not a one time function which has to perform only at the time of, at the time of initiation of an organization. In fact staffing is deemed to be a continuous process. Staffing एक कोई वन टाइम फंक्शन नहीं है जो कि एक बार आपने कर लिया और ख़त्म हो गया। मतलब आपने ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करी, आपने staffing कर ली, staffing प्रोसेस कर लिया, यानी आपने रिक्रूटमेंट कर लिया, सिलेक्शन कर लिया, लोगों को प्लेस कर लिया अपनी कंपनी में। तो ये चीज़ वन टाइम नहीं करनी है आपको। ऐसा नहीं कि आपने एक बार कर लिया तो काम खत्म ज़िंदगी भर के लिए। आपको इस प्रोसेस को कंटिन्यूस प्रोसेस बोला गया कि टाइम टू टाइम नीड के अकॉर्डिंग, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको staffing प्रोसेस करनी पड़ेगी बार बार। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेस आते रहते हैं। सपोज आपने कोई नया काम स्टार्ट किया ऑर्गेनाइजेशन में, जो चल रहा है उसके अलावा कोई नया काम स्टार्ट किया, तो नई पोजीशन के लिए आपको नए काम के लिए वापस से staffing करनी पड़ेगी, ठीक है। कोई बंदा या बंदी काम छोड़ के चलेगा आपके यहाँ से, उसकी सीट वेकेंट है, किसने रेजिग्नेशन दे दिया है, ठीक है। कोई एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय मर गया है, जैसे डेथ हो गई उसकी या रिटायरमेंट हो गया है, तो उसकी प्लेस भी खाली हो जाएगी, एंड सो ऑन। सो ऐसे बहुत सारे रीजंस रहते हैं जिस वजह से staffing वन टाइम प्रोसेस नहीं है, it is said to be a continuous process, क्योंकि बहुत सारे रीजन, सर्कमस्टांसेस और कंडीशन की वजह से आपको बार बार प्रोसेस करनी पड़ेगी ये वाली। इसलिए इसको ऑन इसलिए इसको कहा जाता है कि there is a need of there is an ongoing need within an organization to obtain, maintain, train and look manpower for the best possible manner. इसलिए इसको ऑन इसलिए staffing जो है वो एक ऑनगोइंग नीड है, ठीक है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जहाँ पे आपको क्या करना पड़ता है, ऑब्टेन करना है, मेंटेन करना है, ट्रेन करना है और मैन पावर मैन पावर को बुलाना है, देखना है उनकी तरफ पे बेस्ट से बेस्ट वे में। आपको उनको ट्रेन भी करना पड़ेगा ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग, उनको मेंटेन, कंट्रोल सब चीज़ करनी पड़ेगी।
तो ये होता है staffing. और अगर हम शॉर्ट में बोलें तो बेसिकली इसका ऐसे बोल सकते हैं कि लोगों को बुलाना कंपनी में काम करने के लिए, उनको प्लेस करना, उनकी ग्रोथ देखना, डेवलपमेंट देखना सभी मेंबर्स का ऑर्गेनाइजेशन में, कि वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, अपने एफर्ट सही से लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग उनको वर्क करवाना, उनको रिव्यू देना, फीडबैक देना, ये होता है staffing.